Hello students, welcome to internetpadhai.com। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं यहाँ पे आपको 6 to 12 का सिलेबस करवाऊंगी और जैसा कि आप सभी को पता है वो सिलेबस मैं आपको कंप्लीट करवा रही हूँ और यहाँ पे मैं आपको वो पूरा सिलेबस बिल्कुल सीक्वेंस वाइज कवर करवाऊंगी। और अगर आपको पीछे का कोई वीडियो छूट गया या फिर आपने पीछे के वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप internetpadhai.com पे उन वीडियोस को देख सकते हैं। इसके अलावा internetpadhai.com पे आपको पूरा सिलेबस सीक्वेंस वाइज मिल जाएगा। और इसके अलावा 6 to 12 का सिर्फ यही सब्जेक्ट नहीं, इसे मैथ्स है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, उन सभी के कंप्लीट कोर्सेज आपको सीक्वेंस वाइज मिल जाएंगे। सो स्टूडेंट्स, हम Disease के बारे में पढ़ेंगे, अभी बीमारियों के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि हमारा जो टॉपिक है वो क्या है, वो हेल्थ से रिलेटेड है कि हमारा जो स्वास्थ्य है उसके लिए क्या चीज़ ज़रूरी है, कौन कौन से जो फैक्टर्स हैं जो body को क्या करेंगे, उसको हेल्दी बनाएंगे, कौन कौन सी चीज़ें हैं, यानी कि हम एक न्यूट्रिशन जिसको हम बोलते हैं, एक पोषण के लिए क्या ज़रूरी है, उसके अंदर बैलेंस डाइट बहुत ज़रूरी है। उस बैलेंस डाइट के अंदर हर चीज़ होनी चाहिए, कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन्स है, विटामिन है, मिनरल्स है, सब चीज़ों का क्या होता है, अपना अपना रोल होता है, ठीक है। अब तो वो चीज़ हमने पढ़ी। अभी हमने क्या पढ़ना है कि कई बार क्या हो जाता है कि जैसे हम ऐसा बोलते हैं कि बीमारी हो गई, बीमार हो गए या किसी तरीके से तबीयत खराब हो गई, तो वो जो बीमारियां हैं वो कैसे होती हैं, कौन कौन सी होती हैं, और एक्चुअल में rog हम जिसको बोलते हैं कि ये rog हो गया तो वो rog कहते किसे हैं, ठीक है, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। टॉपिक क्या है आज का हमारा, Disease है। Disease के बारे में हम पढ़ेंगे। तो अगर हम ये देखें कि Disease क्या होती है, बीमारी क्या होती है, तभी हम आगे पढ़ेंगे। तो देखिए, हमारी जो body होती है उसके अंदर बहुत सारे प्रोसेस होते हैं। जनरली तो हम क्या होते हैं, हम हेल्दी होते हैं, हम स्वस्थ रहते हैं, तब क्या होता है कि body के अंदर जितनी भी क्रियाएं होती हैं ना वो आराम से चलती हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। लेकिन कभी कभार क्या हो जाता है, जब हमारे जो body का systam होता है ना वो जब डिस्टर्ब हो जाता है, जैसे body के अंदर बहुत सारे काम हो रहे हैं वो डिस्टर्ब हो गए, जो body है उसको किसी ना किसी चीज़ की कमी हुई, किसी ना किसी चीज़ की कमी लगी, तभी तो जाके क्या हुआ, बीमारी पैदा हुई। और वही चीज़ हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं कि जो बीमारियां हैं वो क्या होती हैं, किस तरीके से होती हैं। इसके अंदर क्या होता है कि बाहर से कोई रोगाणु होता है वो enter करता है तभी तो rog पैदा होता है, बिना फालतू में तो कुछ भी काम नहीं होता ना, ना ही कोई कुछ ऐसा काम करता है। हम जब अच्छे से खा रहे हैं तो हम बीमार क्यों होंगे। अगर हम यहाँ पे परिभाषा देना चाहें Disease की, बीमारी की या फिर rog जो होता है उसकी, तो हम किसको बोलेंगे कि एक स्वस्थ शरीर की जो क्रियाएं होती है जब उसके अंदर डिस्टर्बेंस हो जाता है ना तो उसको क्या बोलते हैं, उसको बीमारी बोलते हैं, उसको rog बोलते हैं उस कंडीशन को, ठीक है। ये किसके कारण होती है, जब कब होगी ये, जब कोई रोगाणु body के अंदर enter कर जाएगा, क्या कर जाए, body में enter कर जाए रोगाणु, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको बीमारी बोलते हैं। वो body के अंदर जाएगा, उसके अंदर इन्फेक्शन करेगा। अब एक तरीके से अगर हम देखें तो हम ऐसे बोलते हैं कि ब्लड के अंदर क्या होती है, WBC होती है। जैसे RBC है, WBC है, प्लेटलेट्स हैं। RBC का अपना काम होता है, प्लेटलेट्स अगर होता है, WBC का अपना काम होता है। WBC क्या करती है, WBC का फंक्शन अगर हम पढ़ते हैं तो हमें ये देखने को मिलेगा कि WBC के जो मतलब रोगाणु बाहर से आते हैं, मतलब हमारे जो इम्यून systam होता है ना, उसको मजबूत बनाती है, उसको सॉलिड बनाती है। कौन? WBC। क्योंकि WBC क्या करती है कि बाहर से जो रोग पैदा करने वाला रोगाणु आएगा वो क्या करेगा, वो रोगाणु body के अंदर enter किया, वो किस लिए आया है, वो इसलिए आया है कि body के अंदर रोग पैदा करे। तो जो WBC होगी ना, वो WBC क्या करेगी, ये जो रोगाणु जो body के अंदर enter कर रहे हैं ना, उनको क्या करती है, उनको खत्म करती है। ठीक है, तो इसका काम यही होता है WBC का। यहाँ पे रोगाणु ने enter किया, WBC का क्या काम है, हमारा जो इम्यून systam होता है उसको मजबूत बनाना, इम्यून systam को क्या करना, मजबूत बनाना। किसका काम है ये, WBC का। तो वो क्या करती है, कोई रोगाणु आया उसको खत्म करेगी। ठीक है, लेकिन क्या हो जाए अगर WBC जो है वो क्या करती है, इनको नष्ट करती है रोगाणु को। इसीलिए हर एक पार्ट है हमारी body के अंदर, हमारी आंखें हैं, हमारे कान हैं, जितने भी पार्ट्स हैं ना वो प्रेजेंट है, तब क्या है, वो एक body का फॉर्मेशन होता है। अगर कोई सा भी पार्ट एब्सेंट हो ना तो वो एबनॉर्मलिटीज हो जाती है। इसी तरीके से एक स्वस्थ इंसान है, एक हेल्दी पर्सन है, वो <coughs> एक स्वस्थ इंसान है, अगर उसके अंदर क्या हो जाए, कोई रोग हो जाए, तो उसको क्या होता है, उसके अंदर भी एबनॉर्मलिटी हो जाती है। उसका जो body का systam होता है, सारे फंक्शंस जो होते हैं, जितनी भी क्रियाएं होती है body के लिए, वो सारी क्या होती है, रुक जाती हैं। उस पर किसी न किसी तरीके से इफेक्ट पड़ता है। अगर हम थोड़ा सा स्ट्रेस भी फील करते हैं तो भी body को वो चीज़ क्या करती है, उसके लिए वो हार्मफुल होती है। हमारा जैसे माइंड है, वो ब्रेन है, अच्छे से काम नहीं कर रहा है, हार्ट वगैरह है वो अच्छे से काम, तो कुछ ना कुछ रीजन होता है उसके पीछे। तो ये जो बीमारियां हम बोल रहे हैं, इसके लिए मुख्य रूप से WBC क्या करती है कि जो भी रोगाणु है उसको खत्म करेगी। और क्या करेगी, हमारा जो प्रतिरक्षा तंत्र होता है ना, मतलब इम्यून systam का मतलब है कि रोगाणु से लड़ने की क्षमता, उस क्षमता को बढ़ाती है। क्या करके, बाहर के रोगाणु उसको खत्म करके हमारी जो body होती है ना उसको हेल्दी बनाती है। ठीक है, अगर एक कंडीशन हो क्या कि ये जो WBC है ना, ये ही नष्ट हो जाए, जब ये बाहर रोगाणु से हमारी रक्षा कर रही है और यही body के अंदर एब्सेंट है, ये नहीं है, तो ऑर्गन्स क्या हो जाएंगे, सारे जो ऑर्गन्स है उनके अंदर इफेक्ट पड़ेगा, वो भी तो डैमेज होंगे। शरीर को शरीर के अंदर असमानताएं कब आई, कोई भी rog पैदा कब होगा, जब शरीर के, आप एक बात बताइए, किसी भी घर में चोर आते हैं तो वो कब आते हैं? जनरली अगर हम बात करें तो जरूरी नहीं है, लेकिन फिर भी जिस घर में सिक्योरिटी नहीं होगी, जहाँ से इजीली वो घुस सकते हैं, ऐसी जगह पे तो जाएंगे। तो जब body के अंदर WBC नहीं है, जो सबसे ज़्यादा हमारे क्या करती है body की, हमारे body के लिए बहुत ज़रूरी है, उसकी रक्षा करती है, जब वो WBC नहीं होगी तो क्या होगा, जो चोर होंगे, रोगाणु जो होंगे वो डायरेक्ट आ जाएंगे body के अंदर और बहुत सारे rog पैदा करेंगे। तो वही कंडीशन यहाँ पे है। क्या क्वेश्चन है कि अगर WBC नहीं हो तो क्या होगा? अगर WBC नहीं हो तो क्या हो जाएगा, बीमारियाँ उत्पन्न हो जाएंगी। कोई भी बीमारियां जो है वो कब उत्पन्न होती हैं, जब WBC जो है कुछ ना कुछ उसके अंदर सारे जो body के पार्ट्स उसके अंदर क्या पहुंचता है, नुकसान पहुंचता है। इससे अब सारे जो ऑर्गन्स होते हैं उसके अंदर कैसे कंडीशन हो जाती है, उनके डैमेज होने की कंडीशन हो जाती है। और जब ये कंडीशन हो गई, WBC क्या हो गई, हमारा रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है वो कम हो गई है, body के अंदर रोगाणु enter कर गया है, तो क्या हो जाएगा, अब जाके किसकी उत्पत्ति हो जाएगी, बीमारियों की उत्पत्ति हो जाएगी। मतलब अभी क्या उत्पन्न हो गया, rog उत्पन्न हो गया। बाहर से रोगाणु ने enter किया, WBC ने नष्ट करना चाहा लेकिन नहीं हुआ, तो इस कारण से क्या उत्पन्न हो जाते हैं, इससे rog उत्पन्न हो जाते हैं। और इसी तरीके से किसी भी एक पार्ट के अंदर प्रॉब्लम है, बहुत सारे प्रोसेस होती है। ये वर्ड बार बार मैं यूज ले रही हूँ, बहुत सारे प्रोसेस होते हैं, बहुत सारे प्रोसेस होते हैं। आप क्या समझते हो इससे? देखिए हम क्या करते हैं, हम लगातार रेस्पिरेशन करते हैं, वायु को बाहर छोड़ते अंदर लेते हैं, वो रेस्पिरेशन है उस विभिन्न प्रक्रियाओं में, ठीक है। बोल रहे हैं ना बहुत सारी प्रक्रिया, रेस्पिरेशन है बहुत सारी प्रक्रियाओं में। हम खाना खाते हैं तो क्या हो रहा है, हम भोजन ग्रहण कर न्यूट्रिशन है वो है उन बहुत सारी प्रक्रियाओं में। खाना हमने खाया है वो अंदर गया body के पार्ट्स के अंदर, वो क्या है, न्यूट्रिशन के, वो आप सारा पार्ट जो आ रहा है वो है उन बहुत सारी क्रियाओं में। हमने जो भी वेस्ट प्रोडक्ट्स body के उनसे बाहर निकालना है, एक्सक्रेशन उत्सर्जन जो है वो है उन बहुत सारी क्रियाओं में। body के अंदर ब्लड सर्कुलेट हो रहा है वो क्या है, वो सारी वो विभिन्न क्रियाएं जो बोल रहे हैं ना उसके अंदर वो आता है। तो आपको इस चीज़ को लेकर कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं कि बार बार हम बोल रहे हैं कि body के अंदर बहुत सारी क्रियाएं होती हैं, तब ये होता है वो होता है, तो वो सारी क्रियाएं वही हैं जो सजीव होते हैं, जो लिविंग्स होते हैं, लिविंग ऑर्गेनिज्म का सबसे इंपॉर्टेंट करेक्टर है ये। जो ये चीज़ शो नहीं करती वही तो निर्जीव होती है, वो जिसके अंदर जान नहीं होती, जो ना सांस लेती है ना खाती है ना पोषण, कुछ नहीं होता, वही तो निर्जीव होती है। और जिसके अंदर सारे कैरेक्टर्स होते हैं वो क्या होते हैं, वो सजीव होते हैं। तो इसी तरीके से जब हम सजीव तभी तो rog उत्पन्न हुआ, WBC थी सब कुछ था, बाहर से रोगाणु आए body के अंदर क्या कर गए, enter कर गए। इस कारण से क्या होता है, body की जितनी भी जो सारी क्रियाएं होती हैं उनके अंदर क्या हो जाती है, अनियमितता हो जाती है, उनके अंदर rog उत्पन्न हो जाते हैं। तो ये कंडीशन किसकी होती है, बीमारी की होती है। तो देखिए मैंने जो अभी आपको समझाया आपको समझ में आ गया होगा।
और आपको अच्छे से समझ में आ गया तो आपको नीचे लाइक का बटन दिख रहा होगा, आप उसको प्रेस कीजिए, लाइक करके बताइए कि आपको समझ में आ गया है। कोई कन्फ्यूज़न है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और ओवरऑल आपको हमारे वीडियोज़ कैसे लगे तो आप वो चीज़ भी कमेंट बॉक्स में बताइए। और हमारा जो क्वालिटी एजुकेशन का इनिशिएटिव है इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाने के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए वीडियोज़ को, ताकि हमारी जो एक्सपर्ट की टीम है वो आपको बाकी सभी सब्जेक्ट भी जल्दी से जल्दी प्रोवाइड करवा सके। तो ये तो हो गया कि rog जो है ना वो उत्पन्न कब होगा, body के अंदर कोई भी बीमारी है वो कब पैदा होगी, ठीक है। अभी नेक्स्ट क्या आता है, सिर्फ एक ही चीज़ नहीं होती है, एनवायरनमेंट के अंदर बहुत सारी चीज़ें होती है जिससे क्या डायरेक्टली हमारे body पे इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। कोई ऐसी चीज़ें होती हैं हमारे घर में चारों तरफ ही ऐसी चीज़ें होती हैं जो क्या करती है हमारे शरीर के अंदर rog पैदा करती है। तो वो फैक्टर्स जो हैं, वो karak जिसको हम बोलते हैं, उन फैक्टर्स के बारे में पढ़ेंगे कि वो कौन कौन से होते हैं, किस किस टाइप से rog पैदा करेंगे, क्योंकि सभी मिलके अलग अलग तरीके से rog उत्पन्न करते हैं। किसी के अंदर कुछ rog होता है, किसी के अंदर कुछ rog होता है, ठीक है। तो उन फैक्टर्स के बारे में हम पढ़ने वाले हैं कि वो जो karak हैं वो कौन कौन से हैं, किस किस तरीके से rog पैदा करेंगे, ठीक है। तो अभी हम क्या पढ़ने वाले हैं, उसके कारकों के बारे में पढ़ने वाले हैं। देखिए ये karak अलग अलग तरीके के हो सकते हैं, जैसे वो कुछ भी हम इस तरीके से अगर देखें कि जैसे कारकों की बात मैं करूँ, क्योंकि चीज़ आपने सुनी होगी, जीवाणु है, विषाणु है, इनके bacteria हैं, आपको जब सुनते हैं जर्म्स के कारण rog पैदा हो गए, तो वो चीज़ें किस कारण से हो रही हैं वो हमने यहाँ पे पढ़नी है। तो इसमें हम बार बार देखेंगे जैविक karak कौन कौन से हैं, रासायनिक karak कौन कौन से हैं, body के अंदर सारी क्रियाएं हो रही हैं उन पर कैसे प्रभाव डाल। तो पहला हम क्या ले रहे हैं, पहला हम इसके अंदर ले रहे हैं जो जैविक karak होते हैं वो कौन कौन से होते हैं। फर्स्ट कौन सा आ रहा है इसके अंदर, जैविक karak. भैया इसको फेंक दो पॉलिथीन। देखिए कौन सा karak है ये, जैविक karak है। अब इस जैविक karak के बारे में हम देखेंगे कि ये जो जैविक karak है वो कौन कौन से होते हैं। सबसे पहले तो हम ये देखें कि हमने बोला karak या फैक्टर्स, यानी कि ऐसे karak जो होंगे वो क्या करेंगे, यानी कि वो इस टाइप के होंगे जो जीवों के अंदर क्या पैदा करेंगे, rog पैदा करेंगे। हमने बोला जैविक karak मतलब कौन से karak, जब जीवों के द्वारा ही rog उत्पन्न किया जाएगा, जीवों के द्वारा उत्पन्न होने वाले rog, उत्पन्न होने वाले rog क्या कहलाते हैं, मतलब ये अब ये rog उत्पन्न हुए तो जीवों, हमने क्या बोला कि जीवों के द्वारा उत्पन्न होने वाले rog किसके अंदर आते हैं, जैविक karak के अंदर। और जो karak इस पैदा कर रहे हैं, यानी कि जो जीवों के द्वारा rog उत्पन्न होते हैं, जब rog किसके कारण पैदा हो रहे हैं, जीवों के द्वारा हो रहे हैं, तो वो कौन से karak हो गए, वो जैविक karak हो गए।
जीवों के द्वारा उत्पन्न हो रहा है, ऐसे फैक्टर्स जिसके कारण rog उत्पन्न हो रहा है, वो भी किसी जीव के द्वारा जब rog उत्पन्न हो रहा है तो वो किसके अंदर आता है, वो जैविक कारक होते हैं। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल जैसे vairus, या फिर इसको क्या बोलते हैं, इसको विषाणु बोलते हैं, विषाणु। और क्या, bacteria, या फिर इसको हम क्या बोल सकते हैं, जीवाणु मिल जाएगा ये आपको कहीं पे लिखा। और क्या, my coplasma, ये किस टाइप के हैं, ये हम उसमें पढ़ रहे हैं कि जब जीवों के द्वारा rog उत्पन्न किया जाता है, ऐसे कारक, ऐसे जीव, मतलब होने तो क्या चाहिए, ऐसे कारक होने चाहिए जो rog उत्पन्न कर, लेकिन यहाँ पे वो कौन से हैं, जीवों के द्वारा उत्पन्न होते हैं ना, उसके बारे में हम पढ़ रहे हैं। vairus है, जीवाणु है, इसके अलावा और देखिए सर fungi है, कवक, या कुछ बीमारियां कैसी होती हैं, my coplasma के द्वारा भी फैलती हैं। कौन सी है, my coplasma. इसको क्या बोलते हैं, इसके बारे में बात करेंगे, ठीक है, ध्यान रखना है इसका। देखिए तो ये जो चीजें हैं इसका आपको ध्यान रखना है कि जो फैक्टर्स हैं वो कौन कौन से हैं, उसके कारण बीमारियां पैदा हो रही हैं, इसीलिए हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं। हम यहाँ पे बारी बारी से पढ़ेंगे जैविक कारक कौन से हैं, रासायनिक कारक कौन से हैं, किस किस तरीके से आगे प्रोसेस होती है। ठीक है, तो चीज़ आपको समझ में आई अच्छे से कि कैसे क्या प्रोसेस हुई, उम्मीद आपको आ गई होगी। अब देखिए बात आती है क्या, आपका जो आज का क्वेश्चन है वो उस क्वेश्चन की बात करते हैं। आपका जो आज का क्वेश्चन है वो ये है कि मैंने बोला ये my coplasma, तो इस my coplasma का एक और इम्पोर्टेंट नाम है, इसको क्या बोला जाता है, प्लांट किंगडम से रिलेटेड। मैं आपको और सिग्नल दे देती हूँ, हिंट दे देती हूँ कि my coplasma है ना, इससे रिलेटेड इसको किसी एक और नाम से जाना जाता है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि इसको दूसरा स्पेशल जो नाम है इसका वो क्या होता है। अगर आपको मेरा पढ़ाया हुआ समझ में आया, आपको वीडियोस पसंद आया, तो आप वीडियो को लाइक करके बताइए कि आपको समझ में आ गया है। और अगर कोई कंफ्यूजन है, कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। यहाँ पे आपके हर क्वेश्चन का रिप्लाई दिया जाएगा। और यहाँ मैं आपको 6 to 12 का कंप्लीट सिलेबस करवाऊंगी। और इसके अलावा सिर्फ यही नहीं, आपको 6 to 12 के सभी क्लासेस के सभी कोर्सेज, सभी सब्जेक्ट के वो आपको सीक्वेंस वाइज प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे internetpadhai.com पे। इसलिए ना तो आपको कोई टॉपिक सर्च करने की ज़रूरत है, ना आपको कोई दूसरा tuition क्लासेस जाने की ज़रूरत है, ना पैसे वेस्ट करने की ज़रूरत है। पर इसके लिए आपको हम कंप्लीट मैटर दे रहे हैं, लेकिन आपको वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना होगा, शेयर करना होगा, क्योंकि जितना ज़्यादा आप वीडियो को लाइक करोगे, शेयर करोगे, हमारे एक्सपर्ट की टीम उतनी ही जल्दी आपके सभी क्लासेस के अदर सभी सब्जेक्ट उनके कंप्लीट कोर्सेज आपको प्रोवाइड करवाएगी, वो भी सीक्वेंस वाइज, और आपको पूरा मैटर जल्दी से जल्दी प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश की जाएगी। वो आपको internetpadhai.com पे पूरा मैटर प्रोवाइड करवाएंगे। और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए ताकि आपको डेली अपडेट्स मिलते रहें, चैप्टर टू चैप्टर आपको कंप्लीट सिलेबस मिलता रहे।